मतलब जो इंसान कमाता है उससे अफ़ी जिन्दगी बिता सकता है लेकिन जो इंसान देता है उससे किजी की जिन्दगी बदल सकता है I think एही बाद Prophet वजिंदेर सीम जी करते हारे Blessings हो बच्छों के लिए नेक काम करना I think वो ही हमारे जो जो जिन्हें उपर वाले ने सब कुछ दिया हुआ I think उन्हें तब जाके तुक्ती मिलती है अलाम बनता है एक स्कून सा मिलता है जब वो दूसरों के लिए कुछ करते है तो इसने हरे के लिए हमेशा यह नहीं होता है कि किसी को आप पैसे दो जो आप दॉलत दे के उसकी मदद करें लेकिन हमेशा यह होता है कि आप एक इंसान के वार असास दो वक्त भी दो वक्त भी उजारा आपने उनके साथ तो उसके लिए भी वो बहुत खरब करता तो यह याद रखेगा और यह जो हमेशा कहते आए है उसका फालन करना और इंसान की मदद में हमेशा आजे रहना तो आप बहुत शुमीर वो डायलोग जो प्रभी बजिनका सिंग जी ने कहा था वो अवरी फिल्म धटकन का था और यह मैंने अंजली के लिए कहा था जो मुझे छोड़के चली गई थी कि अंजली अंजली मैं तुम्हे भूल जाओ यह हों नहींसकता और तुम मुझे भूल जाओ कि नहीं कहुदा है। लाकी जी ने कहा कि आपको आना है, और लाकी जी को मा मानता हूँ कि, क्या कहूं अपनी इंडास्टिक की क्या है। हर चीज के लिए जहां इंसानों पे लोगों के लिए फरक फड़ता आगे आती ही है तो ऐसा नहीं काम करते रहना और अच्छाही के लिए और सच्छाही के लिए हमचा करते रहना यही मैं चाहूंगा गॉट ब्लाइस एंड मेरी क्रिस्मस तो अलोगी हो गाद में घवशेवानी कर रहा हूं सुनेल सेथी साथ के लिए सुनेल सेथी साथ एक दिल मिनिस्ट्री लाइन में भी बहुत बड़े बुचे पत्पर होंगे इस्वत्ति के नान में इनके ख्याल में नहीं होगी हमात अभी कुछ भी नहीं होगा लेकिन बहुत सारे स्टार नहीं जानते एक दिन यह अनना भाई इनको बच्पन से बोलते आ रहे हैं लोग क्योंकि यह बहुत मदद करते हैं बहुत बॉंबे में बहुत गरीब लोगों के काम आते हैं और सब लेकिन आज जब चर्चिस में बकवास बातों को होते हुए हम देखते हैं तो बहुत दुख पहुंचता है दोस्तो सबसे पहले तो नए साल के चड़ते ही एक नई कॉंट्रवर्सी हमारे सामने निकल करके आई है मैं आपको बता दूँ ये कोई कॉंट्रवर्सी नहीं है ये के रियालिटी है और जो आत्मिक लोग हैं वो ही इसको समझ सकते हैं वो कभी भी नहीं समझ सकते जिनको एक वचन पता है कि दोश मतलगाओ कि तुम पर भी दोश ना लगाया जाए वो सिर्फ एक बात जानते हैं और कमेंट में आकर के वो लिक करके चले जाते हैं मैं उन लोगों से बात नहीं कर रहा बलकि उन लोगों से बात कर रहा हूँ जो सच मुझ में परमेश्वर की भेडे हैं और परमेश्वर के आवाज को सुन करके चलती हैं मैं आपको बता दू दोस्तो जैसा कि अभी आप जानते हैं प्रॉफिट बजिंदर सिंग ने जो कि अपने आपको परमेश्वर के अभिशिक्त दास समझते हैं मैं समझते इसलिए बोर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये हरकत कभी भी कोई परमेश्वर का अभिशिक्त दास तो नहीं कर सकता है हरकत मैं भी आपको दिखाने के लिए जा रहा हूँ पहले आप इस वीडियो को देखिए अभी आपने इस वीडियो को देख लिया कैसे स्टेज से ऐसी ऐसी बाते बोली जा रही है इतना ही नहीं दोस्तों राजपाल यादव को आप जानते हैं उन्होंने स्टेज पर गाली भी दी इन्होंने जंगल से अपनी शुरुवात की और फिर जो जंगल में मंगल किया है इन्होंने फिलिम इंडस्ट्री में राजपास जी आपका डायलोग सुनने के लिए सा बहुत बेकरा है महरो महरो हमको जिन्दा मर्टोलन साल मैं कोई मंदरी का घंटा कोई दिया के बना जाता है यह हर्ताल कब खतम होगी अपना एक डायलोग बोलते हुए लेकिन अभी जो प्रॉफिट बजिंदर सिंग को जो फॉलो करते हैं उनकी आखे शेतान ने बिल्कुल बंद कर दी है उनके कान बिल्कुल बंद कर दी है वो अभी भी नई समझ पा रहे कि क्या कोई परमेश्वर का अभिशिक्त दास इस तरीके से फिल्मी स्टारों को बुला करके परमेश्वर की हजूरी में इतने गंदे शब्दों को बुलवाएगा या गालियों को दिलवाएगा अब मैं आपको दोस्तों एक परमेश्वर के अभिशिक्त दास की वीडियो दिखाने के लिए जा रहा हूँ पहले आप इस वीडियो को देखिए उसके बाद फिर हम बात करते हैं चर्च जो एक पवित्रताई का चैनल है चर्च इंटर्टेन्मेंट का चैनल नहीं है चर्च अखाड़ा नहीं है चर्च हसी ठटा करने का स्थान नहीं है हमारे पास heavenly इतनी अन्वाइंटिंग होनी चाहिए heavenly इतना आनंद होना चाहिए कि हमें उसी से ही भर जाना चाहिए आमें बाइबल तो कहती है तेरे मुझे कोई गंदी बात ना निकले लेकिन आज जब जर्चिस में बकवास बातों को होते हुए हम देखते हैं तो बहुत दुख पहुंचता है अच्छी बात है लोगों को आप बुलाएं लेकिन कहां कितना क्या रखना है तो कि हम भी लोगों से उने से प्यार करते हैं जो अन्य चाहतिया है और अभी भी करते हैं उनका कसूर नहीं लेकिन जो spiritual leaders हैं उनका कसूर है कि वो बे अकल हैं उन्हें मालूम नहीं कि हम किस तरह से हमको परमेश्वर की सिवकाई को आगे लेके जाना है दोस्तों ने इस वीडियो को देख लिया और आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों मैंने परमेश्वर के अभी शिक्त दास क्यूं बोला क्यूंकि सच मुछ में मैं आपको बता दूं परमेश्वर के दास अंको नरूला जी एक real man of God है और इस बात को समझते हैं कि ये बात कितनी गंदी और कितनी घिनोनी है पहली बात तो चर्च में बॉलिवुट के एक्टरों का काम क्या है चर्च में उनको क्यूं बुलाया गया है अगर बुलाया गया तो उन्हें सुसामचार बताएं बलकि यहां पर सुसामचार तो नहीं बताया गया उसकी जगा पर उनसे ह थी के उपर एक वीडियो बनाई थी जब उनसे अंजली वाला डायलोग प्रॉफिट बहिंदर सिंग ने बुलवाया था इस सचाई को मैंने दिखाया तो मेरी इस वीडियो को इन लोगों ने टेक डाउन कर दिया और क्या पता इस वीडियो को भी टेक डाउन करने की कोशिश करें ये लोग स्टेज से गलत कर सकते हैं और हम गलत को दिखा भी नहीं सकते लेकिन दोस्तों परमेश्वर मेरे साथ है और मैं तो सच्चाई को दिखाऊंगा और मैं एक बात फिर से बोल दूँ कि ये सब बाते सिर्फ वही समझ सकता है जो परमेश्वर का सच मुझ में चुना हुआ है और आत्मिक है वो कभी भी नहीं समझ सकते जो पापा पापा बोल करके पीछे घूमते हैं लोग ऐसा सोचते हैं कि हम इनसे जलते हैं लेकिन हम इनसे क्यों जलेंगे मुझे तो समझ में नहीं आता अगर जलना होता तो पास्टर अंकु नौरला जी से भी जलता और इस वीडियो में उनको परमेश्वर का अभिशिक्त दास भी ना बताता अंकु नौरला जी के पास बजिंदर सिंग से भीड जादा ही होगी कम नहीं होगी लेकिन वो सच में रियल मैन ओफ गॉड है आपने इस वीडियो में भी देख लिया किस तरीके से उन्होंने इस बात को बोला कि आज हम चर्च में बकवास बातों को होते वे देख रहे हैं और बाइबल में भी लिखा है कि कोई गंदी बात तुमारे मुझे ना निकले लेकिन आज के जो लीडर्स हैं वो खुद इस बात को समझ नहीं रहे उनको जिसको बुलाना है वो बुलाएं लेकिन उनको ये बात समझ में आनी चाहिए कि किसके साथ कितना रखना चाहिए और वीडियो में अंकुर नोरलाजी का ये भी कहना है कि चर्च कोई अखाड़ा नहीं है कोई entertainment का कोई stage नहीं है वो अब इनके पर भारी पढ़ रहा है पूरे मीडिया में आप इस बात को देख सकते हैं दोस्तों भारी पढ़े क्यों ना भारी पढ़ना भी चाहिए पूरे मीडिया में आप इस बात को लेकर के बहुत ज़्यादा बवाल मचा हुआ है जितने भी मसी मीडिया चैनल है कितने तो पास्टर हैं दोस्तो जो कि अभी सेवकाई करते हैं सिर्फ प्रॉफिट बहिंदर सिंग एक पूरे देश में पूरी दुनिया में एक पास्टर नहीं है परमेशुर के बहुत अभिशिक्त दास है किसी की भीड को देखकर कि आप ये जज नहीं कर सकते कि ओ परमेशुर का दास है या नहीं है बहुत सारे परमेशुर के दासों ने भी इस बात के लिए उब्जेक्शन किया कि ये बहुत गलत हुआ है परमेशुर की उपस्तिती से ऐसे काम को करना और जो मसी लोग हैं उनमें क्या मैसिज जाएगा इस बात को बिना सोचे समझे ऐसी हरकतों को करना कितना गलत है मैं तो इन घूसकोर मीडिया चैनलों से पूछना चाहता हूँ जिन्होंने ऐसी वीडियो बनाई थी कि प्रॉफिट बजिंदर सिंग मिनिस्ट्री में ये कलाकार आ रहे हैं वो कलाकार आ रहे हैं अब वो क्यों नहीं आ करके सामने बोलते आखिर उनका आने का फायदा क्या हुआ मसीहत को एक फायदा तो बताएं आकर के आखिर कैमरे पर जोनोंने बड़ी चाटू कारिता करी थी व्यूस के लिए बजिंदर सिंग की मुझे तो दोस्तो पहले दिन से ही पता था जब ये एक्टर आएंगे तो जरूर स्टेज पर ऐसी हरकतों को करेंगे जिसकी वएसे कॉंटरवर्सी होगी और ये हो गई बाकि दोस्तो आप इन सब बातों पर क्या सोचते हैं जरूर कमट बॉक्स में अपनी राय को लिख करके बताईएगा जरूरर इन सरफ करेंगे ये प्यों रूरर इन S वाद झाएगा झाल झाल